लीजिए दोस्तों आपकी सेवा में प्रस्तुते भोपाल मेट्रो का एक और अपडेट ये जो सामने आप देख रहे हैं सेंट्रल स्कूल मेट्रो स्टेशन मन रहा है ये रोड बहुत दिनों से कई मेहनों से बंद है और अभी केवल पैदल चलने वालों को साइट से रास्ता दिया गया है तो मैंने सोचा में आपको इसका नजदीक से एक ज़लक दिखा देता हूँ तो आईए चलते हैं और इसके आगे हम सुभाश देगर मेट्रो स्टेशन और डीपो की तरफ भी जाएंगे तो आप वीडियो के साथ बने रहें यहां से रोड अभी तक बंद है लेकिट बगल से पैदल जाने वालों का अलाउड क्या हुआ है यह देखिए पैदल चलने वालों के लिए थोड़ा सा रास्ता है दिल्ली बंबई में तो ट्राफिक चलता रहता है कभी रोड बंद होते हैं लेकिन खैर जो भी है ठीक है तो यहां से बगल से मैं आपको थोड़ा सा द्रश्ट दिखाऊंगा कि इस देशल काफी सुंदर और काफी विशाल बन रहा है यह देखिए केवल छट बनना अब बाकी है बाकी तो सब काम हो गया है इस्ट्रक्चर यह धाचा बन चुका है काफी अच्छी हर्या लिए लेकिन यहां से थोड़ा आपको और अधिक स्पष्ट दिखाई भी देगा यह देखिए इस्ट्रक्चर तो इस्टेशन का बन चुका है च्छत बनना बाकी है बस अध्यां में आगे बर्दाएंगे शुभाश नंगर इस्टेशन और डीपो की तरफ यह देखिए और आगे बर्दाएंगे शुभाश नंगर इस्टेशन और डीपो की तरफ यह देखिए, अब हम सुभाशनगर स्टेशन और डीपो की तरफ आ गए हैं, यहां भी साथ एकदम से बंद है, जिन्सी रोड पूरीते से बंद है, और यह भी कई महनों से बंद है, लेकिन यहां पर काम बड़ी टेई से चल रहा है, काफी गहमा गहमी है, सुभाशनगर अंडर ब्रिज खुला है, वहाँ से लोग आ जा सकते हैं, और यह साथ ने सुभाशनगर, मेट्र स्टेशन, काफी काम इस पर हो गया है, इस पर भी केवल छट बनना वाकिए है, इधर एक वाया जब जा रहा है, डीपो की तरफ, यह इधर सुभाशनगर अंडर ब्रिज जिदर से बाइक जा रही है, और इसके बगल में ही यह बना है, वह यह वायर एक बीपो तरफ जा रहा है, यह बहुत तेजी से काम हो रहा है, यह देखिए, सब कुछ तयार हो गया है, इसका फोल्डिंग हटाना है, छट बनानी है, टीम लगी भी है बराबर, इधर वायर डिपो तरफ डिपो तरफ भी कंस्ट्रक्शन जारी है डिपो का, और बोपाल के बारे में ऐसे वीडियो सारे अपडेट्स, इंफ्रास्टेक्ट्र पोजेक्ट के हर मेहने में लात रहता हूँ, तो यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी क्लिक कर दें, ताकि हर मेहने ऐसे वीडियो अपडेट आपको मिलते रहें, और आपको जानकारी होती रहे कि भोपाल में कहां पर क्या हो रहा है, और हर प्रोजेक्ट की क्या प्रोग्रेस है, तो जरूर से इस चैनल को अपना प् जटिल और मेहनत का काम है, हमें अप्रिशेट करना चाहिए कि काम हो रहा है बोपाल में, और इधर आगे पुल-बोगदा तरफ भी काम आगे बढ़ जा है, ज्यादा प्रगति उसमें नहीं है, लेकिन शिलहष ने काम आगे बढ़ रहा है, जोन की तेज तप्ती धूफ है, बहुत गरम है, और सूरज यहां सामदे आ रहा है, तो थोड़ा सा कालापन दिखाए दे रहा है वीडियो बे, इसलिए एक बाफिर साम पलट कर जाएंगे ताकि शूरज सामने नहों और आप ठीक से देख सके, यह ज़र पुल-बोगदा तरफ यह बढ़ गया है काम, एक रेल गाड़ी जा रही है, भाहर की रेलवे की, डानी कमलपति स्टेशन से निकल कर बोपाल जंक्शन की तरफ, हम पलट कर एक डजर ओर देखेंगे, क्योंकि सूरज इधर सामने है, यह देखिए, इधर काम इस तरह से हुआ है, और दाहिनी तरफ, यह मेट्रो का डीपो बन रहा है, जहां यह बेरिकेटिंग दिखाए दे रही है, इसके उस तरफ, यह तो आपको मुणने पड़ेजा की काम यहां पर बहुत तेजी से हो रहा है, और टीम ब्राबर लगी भी है, दोनों जगें, मेट्रो की तरफ, और इधर डीपो जहां बन रहा है, वहां भी कंस्रक्शन जारी है, यह यह के टीम लगी भी है, ब्राबर, काम जारी है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बैख आइकन क्लिक कर दें, ताकि ऐसे अपडेट्स आपको ब्राबर मिलते रहे हैं, धन्यवाद,